Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 9 सितंबर और आज के इस वीडियो में हम 9 सितंबर से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा मोबाइल एप्लीकेशन भी Install कर सकते हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। इसमें आप लोगों को डेली क्विज और प्रतिदिन के करंट अफेयर का ऑडियो भी मिल सकेगा, जो कि मात्र पाँच मिनट का होगा। Online Study Point के जो मैथ्स के हैंड रिटन नोट्स हैं, ये भी आप लोगों के लिए अवेलेबल है, जिसमें आप लोगों को मैथ्स के बेसिक ट्रिक और कॉन्सेप्ट कवर कराए गए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ऑडियो सेक्शन अवेलेबल है आप लोगों के क्विक रिविजन के लिए, साथ ही subject wise notes Hindi English language दोनों में ही अवेलेबल है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप लोगों को हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में विश्व साक्षरता दिवस ये कब मनाया गया है, यानी कि वर्ल्ड लिटरेसी डे? तो ये भी हाल ही में मनाया गया है 8 सितंबर को। और ये दिवस मनाया क्यों जाता है? तो ये दिन लोगों में और सोसाइटी में साक्षरता का महत्व बताने के लिए मनाया जाता है। और इस बार जो वर्ल्ड लिटरेसी डे 2020 मनाया गया, इसकी थीम थी literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. तो इसकी थीम भी आप याद रखेंगे। अब यहाँ पर साक्षरता की बात की जा रही है, तो साक्षरता के मामले में भारत का कौन सा राज्य टॉप पर है? तो ये है केरल। अब यदि हम बाकी के ऑप्शन को डिस्कस करें तो 2 सितंबर को मनाया गया है वर्ल्ड कोकोनट डे, यानी कि विश्व नारियल दिवस। 5 सितंबर को मनाया गया है नेशनल टीचर्स डे, जबकि इंटरनेशनल टीचर्स डे ये मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। 5 सितंबर को इंटरनेशनल चैरिटी डे भी मनाया गया है। 7 सितंबर को मनाया गया है international day of clean air for blue skies, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने क्रिकेटर मैथ्यू हेडन और भारतीय मूल की राजनेता जिनका नाम है लीसा सिंह, इन्हें भारत में व्यापार प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया है? तो ये भी हाल ही में नियुक्त किया गया है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। और क्यों नियुक्त किया गया है? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच व्यापारिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए और व्यापारिक संबंधों को मजबूत करने के लिए इनकी नियुक्ति की गई है, मैथ्यू हेडन और भारतीय मूल की जो राजनेता है लीसा सिंह की। आप मैप में देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की लोकेशन, ये तो है ऑस्ट्रेलिया, ये है न्यूजीलैंड। ऑस्ट्रेलिया के आसपास ये जो छोटे-छोटे आप द्वीप देख रहे हैं, ये सभी मिलकर क्या कहलाते हैं? ओशिनिया। यदि हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो कैपिटल क्या है? कैनबरा। करेंसी है डॉलर। यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इनका नाम है स्कॉट मॉरिसन।
प्यासी भूमि का देश ये ऑस्ट्रेलिया को ही कहते हैं। और जैसे कि भारत के नीचे में स्थित है श्रीलंका, वैसे ही ऑस्ट्रेलिया के नीचे ये जो आप छोटा सा देख रहे हैं ये है तस्मानिया। और ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के बीच एक स्ट्रेट है जिसका नाम है बॉस स्ट्रेट। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो बायोकॉन के संस्थापक हैं इनका नाम क्या है? किरण मजुमदार शॉ। इन्हें भी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के highest civilian honour Order of Australia से भी सम्मानित किया जा चुका है। और ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया पाने वाली ये चौथी भारतीय बनी थी। इनके बारे में मैंने आप लोगों को बताया भी था। अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point के last six month current affair की पीडीएफ को परचेस नहीं किया है, इसे आप परचेस कर सकते हैं, जिसमें जनवरी टू जून इन छः महीने के 800 प्लस Current Affairs के क्वेश्चन टॉपिक वाइज कवर कराए गए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में federation of automobiles dealers association यानी कि फाडा, इसने अपना नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं विंकेश गुलाटी। और विंकेश गुलाटी इनकी नियुक्ति 2020 से लेकर के 22 तक के लिए कर दी गई है और ये फाडा के 35वें क्रम के अध्यक्ष बनाए गए हैं। यदि हम बात करें फाडा की तो इसकी स्थापना हुई थी 1964 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। अध्यक्ष बने हैं विंकेश गुलाटी और इन्होंने स्थान लिया है आशीष हर्षराज काले का। अब यदि हम बाकी के दो ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में जो केनिची आयुकावा है ये बनाए गए हैं एस आई ए एम के नए अध्यक्ष यानी कि society of Indian automobile manufacturer के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं केनिची आयुकावा। जबकि जो वी के यादव है ये भी हाल ही में Railway बोर्ड के नए सीईओ बन गए हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने तमिलनाडु के किस जिले को राज्य का पूरी तरह से डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला पहला जिला घोषित किया गया है? तो ये भी हाल ही में घोषित किया गया है तमिलनाडु के विरुधुनगर जिले को। तो देखिए ये जो जिला है ये बहुत ही डेवलप्ड है और यहाँ के जो लोग हैं ये डिजिटली ज़्यादा एक्टिव हैं, यानी कि लेन देन के मामले में या बैंकिंग के मामले में यहाँ के लोग डिजिटल रिसोर्स का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और इसीलिए इस ज़िले को तमिलनाडु का पहला पूरी तरह से डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला ज़िला डिक्लेयर कर दिया गया है। अब देखिए ऑप्शन में आपको जितने भी ज़िलों के नाम दिख रहे हैं ये तमिलनाडु से ही रिलेटेड है और चर्चे में भी रहे हैं। तो सबसे पहले यदि हम बात करें चेन्नई की, जो कि तमिलनाडु की कैपिटल है, यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में चेन्नई और अंडमान निकोबार के बीच एक ऑप्टिकल फाइबर केबल लेन बिछाई गई है, जिसका उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया गया था। यदि हम बात करें तंजावुर की, तो ये चोल वंश की राजधानी रही है और यहाँ की एक चित्रकला है जिसका नाम है तंजौर चित्रकला, जिसके कारण ये पिछले वर्ष चर्चे में भी रही थी। यदि हम बात करें कोयम्बटूर की, तो मैंने आप लोगों को एक पहल बताई थी जिसका नाम है मोदी किचन पहल, जो कि लॉकडाउन के समय स्टार्ट की गई थी और ये स्टार्ट की गई थी तमिलनाडु के कोयम्बटूर से ही। कोयम्बटूर से रिलेटेड एक और फैक्ट आप याद रख सकते हैं, जो केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान है यानी कि central sugar cane research institute, ये स्थित है कोयम्बटूर में ही, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में ब्रिक्स खेल 2021 की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? तो देखिए अब ये कंफर्म हो चुका है कि ब्रिक्स खेल जो कि होंगे 2021 में, इसे होस्ट करेगा अपना देश भारत। यदि हम बात करें ब्रिक्स की, जो कि पांच देशों का समूह है, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, और इसी ब्रिक्स खेल की मेजबानी करेगा अपना देश भारत 2021 में। अब यहाँ पास मेजबान कंट्री की बात की जा रही है, तो भारत और क्या होस्ट करने वाला है? आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जो कि होगा पुरुषों का 2023 में, इसे होस्ट करेगा अपना देश भारत, जबकि जो आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप होगा 2021 में, इसे होस्ट करेगा न्यूजीलैंड। मैंने आप लोगों को बताया था चाइना के बारे में, तो हाल ही में यानी कि नवंबर 2020 में जो टेबल टेनिस वर्ल्ड कप होने वाला है, ये आयोजित किया जाएगा चाइना में ही, और 2021 का जो टोक्यो ओलंपिक है ये आयोजित किया जाएगा जापान के टोक्यो में, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने विधा कानुका योजना की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत की गई है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा, और इस योजना के तहत सभी स्कूल जाने वाले स्टूडेंट को ड्रेस, बुक्स, बेल्ट, जूते मोजे ये प्रोवाइड कराएगी आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट। तो सबसे पहले आप मैप में देख सकते हैं आंध्र प्रदेश की लोकेशन, ये किन किन राज्यों के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है। यदि हम बात करें आंध्र प्रदेश की, तो देखिए हाल ही में आंध्र प्रदेश में तीन राजधानियों वाले प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है। तीन राजधानियां कौन-कौन सी होंगी? अमरावती, ये होगी आंध्र प्रदेश की विधायी राजधानी यानी कि लेजिस्लेटिव कैपिटल। दूसरी है कुरनूल, ये होगी आंध्र प्रदेश की न्यायिक राजधानी यानी कि ज्यूडिशियल। और यदि हम बात करें विशाखापट्टनम की, तो ये आंध्र प्रदेश की कार्यकारी राजधानी होगी यानी कि एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी। और तीन राजधानियों वाला ये भारत का पहला राज्य बन गया है। और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये हैं जगन मोहन रेड्डी। विश्वभूषण हरिचंदन ये है यहाँ के राज्यपाल। आंध्र प्रदेश के अमरावती में ही भारत का 25वां उच्च न्यायालय खोला गया है और इसके मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? जे के माहेश्वरी। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो जो आंध्र प्रदेश है ये दो इंडेक्स में टॉप पर रहा है।
पहला तो ये है कि ये फलों के उत्पादन में टॉप पर रहा है और मैंने आप लोगों को बताया था डूइंग बिजनेस इंडेक्स जो भारत में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच ये रैंकिंग जारी की गई है, डूइंग बिजनेस इंडेक्स, इसे टॉप किया है आंध्र प्रदेश ने ही। जबकि ओवरऑल वर्ल्ड की बात की जाए, डूइंग बिजनेस इंडेक्स जो कि 2019 का रिलीज़ किया गया था, इसमें इंडिया की रैंकिंग थी सिक्सटी थर्ड, टॉप किया था न्यूजीलैंड ने। जो वर्ल्ड का डूइंग बिजनेस रिपोर्ट है ये जारी किया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, तो ये सभी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं जो मनोज सिन्हा, इनका प्रमुख सचिव ये किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए, हाल ही में जो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं ये बनाए गए हैं मनोज सिन्हा, और मनोज सिन्हा इन्होंने स्थान लिया है जीसी मुर्मू का, क्योंकि जो जीसी मुर्मू है ये अब हमारे सीएजी यानी कि कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल बन गए हैं। तो यही जो मनोज सिन्हा है इनके प्रमुख सचिव के रूप में नियुक्ति की गई है आईएएस ऑफिसर नितेश्वर कुमार की, तो इनका नाम आप याद रखेंगे। अब देखिए, जम्मू कश्मीर से आप और क्या याद रख सकते हैं। हाल ही में कश्मीरी केसर, इसे जीआई टैग दिया गया है, ये एक दो महीने पहले ही की बात है। और जम्मू कश्मीर में स्थित है चेनानी नासरी सुरंग, जिसका नाम बदल करके अभी हाल ही में किया गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग। और देखिए, ये जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग है इसकी कुल लंबाई है 9 किलोमीटर, जो कि जम्मू और श्रीनगर के बीच की दूरी को लगभग 31 किलोमीटर तक कम करती है। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पर सचिव की बात की जा रही है, तो हम बाकी के तीन ऑप्शन को डिस्कस कर लेते हैं। हाल ही में जो पी प्रवीण सिद्धार्थ है, ये रामनाथ कोविंद जी जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे प्रेसिडेंट हैं, इनके निजी सचिव बनाए गए हैं। हार्दिक सतीश चंद्र शाह ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के निजी सचिव बनाए गए हैं, जबकि जो साकेत कुमार हैं ये गृह मंत्री अमित शाह जी के निजी सचिव हैं। तो ये सभी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस बैंक ने एटीएम कार्डलेस निकासी सुविधा की शुरुआत की है, यानी कि बिना एटीएम के भी कैश निकाला जा सकता है। तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है आरबीएल बैंक के द्वारा, यानी कि रत्नाकर बैंक लिमिटेड के द्वारा। इसकी स्थापना हुई थी 1943 में, हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में, और इसके एमडी सीईओ तो ये हैं विश्ववीर आहूजा। अब यदि हम बाकी के ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में जो आईसीआईसीआई बैंक है इसने कुछ ऐसा ही, यानी कि बिना कार्ड के भी कैश निकालने की फैसिलिटी शुरू की थी, कार्डलेस निकासी सुविधा की। यदि हम बात करें आरबीआई की, तो जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसने अभी हाल ही में दृष्टिबाधित लोगों के लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है जिसका नाम है मनी। जबकि जो कोटक महिंद्रा बैंक है ये केवाईसी यानी कि नो योर कस्टमर की फैसिलिटी ऑनलाइन प्रोवाइड कराने वाला भारत का पहला बैंक बना है। अच्छा, इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक फैक्ट आप याद रख सकते हैं, जो SBI है यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसने कुछ समय पहले ही देश का पहला कार्डलेस एटीएम शुरू किया था जिसे योनो कैश पॉइंट नाम दिया गया था। तो ये भी आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट है, हाल ही में कैनेडियन स्पेस एजेंसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये भी हाल ही में बन गई हैं लीसा कैंपबेल। यदि हम बात करें कैनेडियन स्पेस एजेंसी की, यानी कि सी एस ए की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1 मार्च उन्नीस सौ नवासी में। हेडक्वार्टर स्थित है कनाडा में। और कनाडा से आप लोगों को कुछ याद आना चाहिए, कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि वर्ल्ड की पहली कॉमर्शियल इलेक्ट्रिक प्लेन इसने कनाडा से ही उड़ान भरी थी और इसी सी एस ए की पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं लीसा कैंपबेल। अब देखिए, भारत में यदि पहली महिला का डिस्कशन होता है तो उसे मैं ऑप्शन के थ्रू क्लियर कर देती हूँ। यहाँ पर हम इंटरनेशनल वुमन की बात कर लेते हैं जो कि कहीं ना कहीं पहले स्थान पर रही हैं। यदि हम बात करें क्लेयर कोनोर की, तो 233 साल के इतिहास में एमसीसी यानी कि मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष बनी है क्लेयर कोनोर। यदि हम बात करें क्रिस्टलीना कोच की, तो अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली महिला बनी है ये, इनका नाम है क्रिस्टीना कोच। इन्होंने अंतरिक्ष में कुल 288 दिन बिताए थे और ये नासा की साइंटिस्ट हैं। यदि हम बात करें जेसिका मीर की, तो कुछ समय पहले ही जो क्रिस्टीना कोच है और जेसिका मीर, ये दोनों ही स्पेस वॉक करने वाली वर्ल्ड की पहली महिला जोड़ी बनी थी, जिनके बारे में मैंने आप लोगों को बताया भी था। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वाटर सेट परियोजना की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा। और क्यों की गई है? तो देखिए, जो मिट्टी होती है, मिट्टी के संरक्षण और जो नेचुरल रिसोर्स यानी कि जो हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं, उनका लिमिटेड यूज़ करने के लिए, या इसे आप कह सकते हैं जो पारिस्थितिकी संतुलन होता है यानी कि जो इकोलॉजिकल बैलेंस होता है, इसे मेंटेन करने के लिए इसकी शुरुआत की गई है कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा। तो आप मैप में देख सकते हैं कर्नाटक की लोकेशन। कर्नाटक की राजधानी है बैंगलोर। बैंगलोर ये बसा हुआ है वृषभावती नदी के किनारे और इसी बैंगलोर में हेडक्वार्टर स्थित है इसरो का और प्रसिद्ध आईटी कंपनी इन्फोसिस का। मुख्यमंत्री कौन है? तो ये हैं बी एस येदियुरप्पा। गवर्नर कौन है? तो ये हैं वजुभाई बाला। कर्नाटक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तो ये हैं Abhay Srinivas Oka. Important national park की यदि बात की जाए तो बन्नरघट्टा, अंसी, बांदीपुर, कुद्रेमुख और नागरहोल नेशनल पार्क ये सभी स्थित है कर्नाटक में ही। और जो कर्नाटक है ये दो इंडेक्स में टॉप पर रहा है। जो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया था 2019 का, इसे टॉप किया था कर्नाटक ने। जबकि हाल ही में जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया, इसमें इंडिया की रैंकिंग है 48, टॉप किया है स्विट्जरलैंड ने। तो ये तो बात हुई इंडिया इनोवेशन इंडेक्स की। और किस इंडेक्स में टॉप पर रहा है? सरल इंडेक्स 2019। यहाँ पर सरल की फुल फॉर्म बनती है state rooftop solar attractiveness index, जो कि नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। इसे भी टॉप किया था कर्नाटक ने ही।
नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बल्क ड्रग पार्क स्थापित करने का फैसला किया है? तो ये फैसला किया गया है ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा। और ऐसा नहीं कि ओडिशा ये बल्क ड्रग पार्क स्थापित करने वाला पहला स्टेट बना है, इसके पहले भी कई स्टेट ने ऐसा फैसला किया है। तो देखिए, यदि मात्रा के आधार पर देखा जाए तो जो भारत है ये दवाई के उत्पादन में जो भारतीय दवा उद्योग है ये पूरे वर्ल्ड में है तीसरे स्थान पर। तो कहा जाए तो दवाओं के घरेलू विनिर्माण के लिए, या इसे आप कह सकते हैं आत्मनिर्भर बनाने के लिए, किस मामले में, दवाओं के उत्पादन में इस बल्क ड्रग पार्क को स्थापित करने की घोषणा की गई है ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा। तो आप मैप में देख सकते हैं ओडिशा की लोकेशन, इसकी राजधानी है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में स्थित है प्रसिद्ध कलिंगा स्टेडियम और लिंगराज मंदिर। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो इंडियन Railway है इसके द्वारा ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में ही कचरे से ऊर्जा उत्पादन करने वाला भारत का पहला सरकारी संयंत्र भी स्थापित किया गया है। ओडिशा के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये हैं नवीन पटनायक, जिन्हें कुछ समय पहले ही पेटा इंडिया के द्वारा हीरो टू एनिमल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। यहाँ के राज्यपाल तो ये हैं गणेशी लाल। लोकसभा सीटें आती हैं 21, राज्यसभा सीटों की संख्या है 10, जबकि विधानसभा सीटें आती हैं कुल एक सौ सैंतालीस। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो जो ओडिशा है ये भी एक इंडेक्स में टॉप पर रहा है। इंडेक्स कौन सा है? अमृत योजना। अमृत योजना की फुल फॉर्म बनती है Atal mission for rejuvenation and urban transformation. Top किया है ओडिशा ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अफ्रीकी विकास बैंक समूह के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं अकिनवुमी अदिसेना। यदि हम बात करें अफ्रीकी विकास बैंक की तो इसकी स्थापना हुई थी 1963 में और इसी के नए अध्यक्ष बने हैं अकिनवुमी अदिसिना। अब यदि हम ऑप्शन में लिखे अदर इंटरनेशनल बैंक के अध्यक्ष को डिस्कस करें तो हाल ही में जो डेविड मलपास हैं ये पिछले साल बनाए गए हैं। हालांकि ये वर्ल्ड बैंक के तेरहवें क्रम के अध्यक्ष बनाए गए हैं और ये यूएसए से हैं। और इसी वर्ल्ड बैंक में जो अंशुला कांत है भारतीय मूल की, ये सीएफओ यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बनाई गई है और वर्ल्ड बैंक में सीएफओ के रूप में नियुक्त होने वाली ये पहली भारतीय महिला बन गई है। और जो मात्सुगु असकावा है ये एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष बने हैं। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो इसी एशियन डेवलपमेंट बैंक में जो भारत के अशोक लवासा हैं ये उपाध्यक्ष बनाए गए हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। कल मैंने आप लोगों से पूछा था हाल ही में नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला महानिदेशक ये कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर था उषा पाढ़े। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में बजाज आलियांज ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो इसका आंसर जो भी है कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक एक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.